मैं सबसे पहले अपील करता हूं उड़ीसा के समाज से। मेरे वनवासी समाज की बच्चियां बहुत भोली हैं, इनका टारगेट वही होता है। पहाड़ी क्षेत्र, आखिरकार कश्मीर की समस्या भी लव जिहाद से ही शुरू हुई थी। पटनायक साहब, आपको अलर्ट हो जाना चाहिए, हम उड़ीसा को कश्मीर नहीं बनने देना चाहेंगे। आतंकवाद, इस्लामिक आतंकवाद उड़ीसा में भी कदम पधार रहा, पसार रहा है। जहां एपीजे का अनुसंधान केंद्र था, आज वहां बांग्लादेशियों की बस्ती बन रही है। ये मत समझना कि वो बस्ती केवल और केवल शरणार्थी के रूप में रहने के लिए बन रही है। शरणार्थी बनने के बाद क्या हाल होता है, फ्रांस का उदाहरण देखकर समझ लीजिए। उड़ीसा में धर्मांतरण विरोधी कानून बना हुआ है, अधूरा कानून है। यदि आप भगवान जगन्नाथ की इस धरती की संस्कृति को बचाना चाहते हैं, मेरी सरकार से अपील है उस कानून में संशोधन करें। स्वामी लक्ष्मणानंद जी केवल वनवासी समाज नहीं, संपूर्ण उड़ीसा के सम्मानित संत थे। और उड़ीसा ही नहीं, संपूर्ण देश के थे। प्रेरणा लेते थे लोग उनसे। उनकी जिस तरह से निर्मम हत्या ईसाई मिशनरियों के इशारे पर की गई, ये देश का समाज कह रहा है, ये यहां के मीडिया ने कहा, और आपने ही तो कमीशन बनाया है, फिर क्यों उसकी रिपोर्ट सार्वजनिक नहीं की जा रही? हमारी मांग है उसकी रिपोर्ट सार्वजनिक की जाए और इसकी जांच आगे होनी चाहिए। इसकी जांच आप सौंपिए CBI को, जिससे इसके ऊपर न्याय हो सके और उनके हत्यारों को सजा मिल सके।